आप जिस भी देश में ऑपरेट करते हैं या करना चाहते हैं, उसके कानूनों को जानना बहुत ही ज़रूरी है।
ऐसी बहुत सी जगह है जहां एक एंटरप्रेन्योर होने के नाते गलतियां कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हमें सुनाई देता रहता है कि कंपनियों में स्टेकहोल्डर्स या शेयरहोल्डर्स के बीच शर्तें स्पष्ट नहीं हैं और इससे कंपनी के अंदर चुनौतियों वाली कई स्थितियां बन सकती हैं और संस्थापक कंपनी छोड़ने का फैसला ही कर लें। ये तब होता है जब संस्थापकों के बीच एक ऐसा बहुत ही स्पष्ट समझौता ना हुआ हो जिसमें कंपनी में उनकी जिम्मेदारियों को साफ-साफ बताया गया हो और ये भी कि किसका कंट्रोल रहेगा और कौन फैसला करेगा। अक्सर देखा गया है कि संस्थापक के समझौते में पार्टीज के सभी अधिकार और जिम्मेदारियां साफ-साफ बताई नहीं जाती। दूसरा, ट्रेडमार्क्स का उल्लंघन हो सकता है। ये Startup इकोसिस्टम में एक आम मुद्दा है। ट्रेडमार्क से जुड़े मामलों से कंपनियों की साख को धक्का लग सकता है, जिससे आर्थिक जुर्माने की नौबत आ सकती है और मुख्य संस्थापकों का ध्यान कामों से हट सकता है। कानूनी गलतियों की लिस्ट में ही संस्थापक होने के नाते एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना होता है। आपको अपनी वेबसाइट और प्राइवेसी पॉलिसी की शर्तों को बनाना है और उन पर कायम रहना है। यूज़ एग्रीमेंट के मायने हैं कि वेबसाइट को देखने वाले लोगों के लिए शर्तें और नियमों को बनाना और प्राइवेसी पॉलिसी के पेज पर ये पता चलता है कि आप यूज़र के वेबसाइट डेटा को कैसे यूज़ करते हैं। जैसे कि कई वेबसाइट्स उन लोगों की इंपॉर्टेंट और सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन ले लेती हैं जो उन्हें देखते हैं। ये जानकारी सिंपल हो सकती है, जैसे कि नाम, उम्र और साथ में उनका पता। इंडिया में ऐसे कानून हैं जो प्राइवेसी प्रोटेक्शन और डेटा प्रोटेक्शन के लिए बहुत सेंसिटिव हैं, इसलिए आपके पास ऐसी पॉलिसी होनी चाहिए जो ये सेट करे कि आप इस गोपनीय सूचना को कैसे कायम रखेंगे। एक और बड़ी गलती ये होती है कि शुरुआती दिनों में आप अनुभवहीन कानूनी काउंसिल को चुन लेते हैं। जब आप एक खास ऊंचाई पर पहुंच जाते हैं और कारोबार की नज़र से आप ये महसूस करते हैं कि लीगल फर्म्स का अपॉइंटमेंट अब कोई समझदारी नहीं है, तो अच्छा ये होता है कि एक आदमी को नौकरी पर रखा जाए जो आपकी हर सिचुएशन में मदद कर सकता है। आखिर में एक और आम गलती वो ये है कि वो कानूनी तौर पर गलत इकाई की रचना करते हैं, जिसका नतीजा होता है ज़्यादा टैक्स, बढ़ी हुई जिम्मेदारी, जिससे सबसे बदतर हालात वो होते हैं जब आपकी अपनी निजी संपत्ति जैसे कि आपका घर, कार या दूसरी और चीज़ों पर जोखिम आ जाता है। और ये मुकदमा दायर होने पर होता है या अगर आपकी कंपनी उधार पूरा नहीं कर पा रही है तो होता है।
तो इस सेशन की शुरुआत हमने एक सही लीगल स्ट्रक्चर की ज़रूरत को समझकर की, जिसमें हमने ये देखा कि एंटरप्रेन्योर्स अपने business में किस प्रकार की कानूनी गलतियां करते हैं।
वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर प्रेस कर दीजिए। Thank you very much.